साँप और आदमी की Race. अगर आप बेसिक साइकोलॉजी को समझें तो आमतौर पर कोई भी कोबरा या और कोई साँप खतरा महसूस करने पर ही अपनी आत्मरक्षा के लिए आदमी पर हमला करता है। एक नाग अपना फन ज़मीन से ढाई फुट तक ऊपर उठा सकता है और वो इसी रेंज में चारों तरफ आप पे हमला भी कर सकता है। अगर आपके सामने कोई भी नाग फन उठाकर खड़ा हो जाए तो इस रेंज के बाहर बिना हिले डुले अगर आप चुपचाप खड़े रहेंगे तो हो सकता है कि वो वापस चला जाए। अगर आप डर कर भागते हैं तो हो सकता है कि कुछ दूर तक ये साँप आपका पीछा भी करें, पर एक बात का ध्यान आप हमेशा रखिएगा कि साँप कभी भी आपसे ज़्यादा तेज़ नहीं भाग सकता। आदमी हमेशा साँप से तेज़ ही भागता है। तो हमारा क्वेश्चन कि साँप और आदमी की Race में कौन जीतेगा, तो ऑब्वियस सी बात है कि आदमी ही जीतेगा। अब आपने सांपों के बारे में तो सुन ही लिया है, तो क्यों ना कुछ एनिमल्स के बारे में एक दो फैक्ट्स और जान लें। तो चलिए थोड़े और फैक्ट्स आपके साथ शेयर करते हैं। sharks की हियरिंग पावर इतनी तेज़ होती है कि वो आधे किलोमीटर की दूरी पर पानी में छलांग लगा रही मछलियों को भी सुन सकती हैं। अब मछलियों से याद आया कि पूरी दुनिया की सबसे स्लो तैरने वाली मछली है dwarf sea horse. ये इतने स्लो होते हैं कि इनको देखकर आपको ऐसा लगेगा कि ये एक ही जगह खड़े हैं। इन्हें डेढ़ मीटर तैरने में लगभग एक घंटा लग जाता है। penguins की आंखें पानी के अंदर ज़्यादा अच्छे से काम करती हैं। कई साइंटिस्ट के अनुसार पेंगुइन ज़मीन पर बहुत शॉर्ट साइटेड होते हैं। जब कभी भी dolphins सोती हैं तब वो पानी की सरफेस पर आकर एक आंख खुली रखकर सोती हैं, साथ ही साथ कंटिन्यूसली सांस भी लेती रहती हैं। वैसे अगर आपको जानना है कि dolphins खाना कैसे खाती हैं तो आई बटन में इस चीज़ के बारे में आपको वीडियो मिल जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा एंड ऐसे ही अमेजिंग videos को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।